ऐसे पाए मां स्कंदमाता काआशीर्वाद, जाने विधि, आरती और कथा। शारदीय नवरात्र के पांचवें दिन देवी दुर्गा के पांचवें स्वरूप माता स्कंदमाता की पूजा अर्चना की जाती है। मां स्कंदमाता अपने भक्तों पर पुत्र के समान स्नेह लुटाती हैं। मान्यता है कि स्कंदमाता की विधि विधान से पूजा करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है। स्कंदमाता मां दुर्गा का पांचवा स्वरूप है। शारदीय नवरात्रि का पांचवां दिन मां स्कंदमाता को समर्पित होता है। इस दिन स्कंदमाता की आराधना की जाती है। मान्यता है कि स्कंदमाता की विधि विधान से पूजा करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है। मान्यता है कि स्कंदमाता कार्तिक स्वामी की माता है। नवरात्रि के पांचवें दिन स्कंदमाता की पूजा पूरे विधि विधान के साथ की जानी चाहिए। ऐसे पाए मां स्कंदमाता काआशीर्वाद, जाने विधि, आरती और कथा। तीन। स्कंदमाता का स्वरूप। स्कंदमाता की चार भुजाएं हैं जिनमें से माता ने अपने दो हाथों में कमल का फूल पकड़ा हुआ है। डॉट। उनकी एक भुजा ऊपर की ओर उठी हुई है जिससे वह भक्तों को आशीर्वाद देती हैं और एक हाथ से उन्होंने गोद में बैठे अपने पुत्र स्कंद को पकड़ा हुआ है। ये कमल के आसन पर विराजमान रहती हैं। डॉट। इसीलिए इन्हें पद्मासना भी कहा जाता है। सिंह इनका वाहन है। मां स्कंदमाता की कथा। पौराणिक मान्यता के अनुसार स्कंदमाता ही हिमालय की पुत्री पार्वती हैं, जिन्हें माहेश्वरी और गौरी के नाम से भी जाना जाता है। स्कंदमाता कमल के पुष्प पर अभय मुद्रा में होती हैं। मां रूप बहुत सुंदर है। उनके मुख पर तेज है। इनका वर्ण गौर है, इसलिए इन्हें देवी गौरी भी कहा जाता है। भगवान स्कंद यानी कार्तिकेय की माता होने के कारण इन्हें स्कंदमाता कहा जाता है। स्कंदमाता प्रसिद्ध देवासुर संग्राम में देवताओं की सेनापति थीं। इस वजह से पुराणों में स्कंदमाता को कुमार और शक्ति नाम से महिमा का वर्णन है। ऐसे पाए मां स्कंदमाता काआशीर्वाद, जाने विधि, आरती और कथाचार। संतान सुख और निरोगी होने की कामना। मां स्कंदमाता की साधना से न सिर्फ संतान सुख बल्कि रोग मुक्ति का आशीर्वाद प्राप्त किया जा सकता है। ऐसे में संतान सुख की इच्छा के साथ जो व्यक्ति मां स्कंदमाता की आराधना करना चाहता है, उन्हें नवरात्रि की पांचवी तिथि को लाल वस्त्र में सुहाग चिन्ह सिंदूर, लाल चूड़ी, महावर, लाल बिंदी तथा सेब और लाल फूल एवं चावल बांधकर मां की गोद भरनी चाहिए। मां स्कंदमाता का मंत्र। मां स्कंदमाता का वाहन सिंह है। इस मंत्र के उच्चारण के साथ मां की आराधना की जाती है। सिंहासनगता नित्यम पद्माश्रित कर द्वया शुभदास्तु सदा देवी स्कंदमाता यशस्विनी। स्कंदमाता पूजा विधि। नवरात्रि के पांचवें दिन स्कंदमाता की पूजा की जाती है। सबसे पहले इस दिन स्नान करें और साफ कपड़े पहनें। पूजा की जगह पर स्कंदमाता की तस्वीर या प्रतिमा को गंगाजल से स्नान कराएं। एक कलश में पानी लेकर उस कलश में कुछ सिक्के डालें और चौकी पर रख दें। स्कंदमाता को रोली कुमकुम लगाएं, फूल और नैवेद्य अर्पित करें। अब स्कंदमाता की श्रद्धा भाव के साथ आरती उतारें। स्कंदमाता को केले का भोग जरूर लगाएं। माता को श्रृंगार का सामान चढ़ाएं। स्कंदमाता को इन चीजों का लगाएं भोग। पंचमी तिथि के दिन पूजा करके भगवती दुर्गा को केले का भोग लगाना चाहिए।
और यह प्रसाद ब्राह्मण को दे देना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य की बुद्धि का विकास होता है। जय तेरी हो स्कंद माता। स्कंद माता ध्यान मंत्र। सिंहासना गता नित्यम पद्माश्रित करद्वया शुभदास्तु सदा देवी स्कंद माता यशस्विनी। या देवी सर्वभूतेषु मां स्कंद माता रूपेण संस्थिता। नमस्तस्य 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 नमो नमः। संतान प्राप्ति की इच्छा होती है पूरी। ऐसी मान्यता है कि स्कंदमाता की पूजा करने से जिन लोगों को संतान प्राप्ति में बाधा आ रही हो, उनकी इच्छा माता पूरी करती हैं। आदिशक्ति का ये स्वरूप संतान प्राप्ति की कामना पूर्ण करने वाला माना गया है। स्कंदमाता की पूजा में कुमार कार्तिकेय का होना जरूरी माना गया है। माँ की कृपा से बुद्धि का विकास होता है और ज्ञान का आशीर्वाद प्राप्त होता है। पारिवारिक शांति की बनी रहती है।